Hello friends, welcome to my channel. मैं वंदना। आज मैं आपको एक ऐसा हेयर पैक बताने जा रही हूँ जिसे लगाने से बाल घने, लंबे, सुंदर, शाइन तो करेंगे, साथ में बालों का झड़ना, टूटना, डैंड्रफ सब खत्म हो जाएगा। इसे बनाने के लिए मैंने अपने बालों की लेंथ के हिसाब से ही मेहंदी पाउडर लिया है। आप कोई सी भी मेहंदी ले लें जो आप यूज़ करते हैं। मैंने सिंपल मेहंदी पाउडर लिया है। इस हेयर पैक को बनाने के लिए मैं पानी का ज़रा भी यूज़ नहीं करूँगी। मेहंदी हमारे बालों को घना और मजबूत बनाती है। ये बालों को गहराई से कंडीशन करती है।
है।
मेहंदी में मौजूद टैनिन बालों को मजबूत बनाता है और स्कैल्प के ऑयल प्रोडक्शन को भी ये कंट्रोल करती है। इस पैक को आप महीने में दो बार ज़रूर यूज़ करें।
इसे
इसे बनाने के लिए मैंने एलोवेरा की एक पंखुड़ी ली है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप किसी भी ब्रांड का एलोवेरा जेल ले सकते हैं। और मैंने एक कटोरी दही लिया है। देखिए इस तरह से हम पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। एलोवेरा में साइड में थोड़े से कांटे होते हैं, उसे हम नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से काट लेंगे। एलोवेरा में एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो बालों को झड़ने में और बालों के डेंड्रफ को रोकने में काफ़ी हेल्प करते हैं। देखिए मैंने इसे पीसेस में काट लिया है। अब मैं नाइफ़ की हेल्प से इसका ऊपर का छिलका उतार लूँगी और ये पल्प में सीधा ही मेहंदी पाउडर में डाल दूँगी। आप चाहें तो इस पल्प को ग्राइंड करके जूस बना के भी डाल सकते हैं। अगर आप सीधे भी डाल दें तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं सीधा ही डाल रही हूँ। नाइफ़ क्या मैं दूसरी साइड यूज़ कर रही हूँ। जो तेज़ धार वाली साइड है वो ना यूज़ करके दूसरी साइड से तो ये आसानी से निकल जाता है। ये थोड़ा सा चिपचिपा होता है लेकिन थोड़ी कस के पकड़ने से ये निकल जाता है। अब मैं इसमें दही ऐड करूँगी। दही को एक साथ ना डालकर थोड़ा थोड़ा ही ऐड करूँगी और मिक्स करती रहूँगी। इस तरह से दही से जो है हमारे बालों का झड़ना और डैंड्रफ ख़त्म होता है। ये एक्स्ट्रा ऑयल जो हमारे स्कैल्प में होता है उसे भी ये रिमूव करता है।
इस तरह से मैंने सारा दही जो है इसमें मिक्स कर लिया है और ये अच्छा पेस्ट बना है। अब इस पेस्ट को मैं दो घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ दूँगी ताकि एक अच्छा स्मूथ सा पेस्ट बन जाए।
मेहंदी के पेस्ट को मैं गाढ़ा ही रखूँगी, इसे बहुत ढीला नहीं करना है, नहीं तो ये बालों से टप टप से टपक पड़ेगा। देखिए इस तरह से अब हम दो घंटे इसको रेस्ट पे छोड़ देंगे तो ये बहुत ही अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बन जाएगा। दो घंटे के बाद जब इस पैक को मैं बालों में अप्लाई करूँगी तो देखिए मैंने एक अंडा लिया है, उसका सफ़ेद पार्ट जो है वो लिया है। येलो पार्ट नहीं लेना है क्योंकि इसे स्मेल आती है। अगर आप डालना चाहें तो इसे भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से वो सफ़ेद पार्ट मैंने मिक्स कर लिया है। देखिए कितना अच्छा पैक बना है।
इसे बालों पे कम से कम दो घंटे अप्लाई करना है, उसके बाद इसे शैम्पू से साफ़ कर लेंगे।
अंडा जो है वो आपके बालों को शाइन और मज़बूत बनाएगा। मैंने इस पैक को बालों पे अप्लाई कर लिया है और दो ढाई घंटे के बाद मैंने इसे शैम्पू कर लिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।